Vijay Sethupathi and katerina kaif की sweet crime mystery movie Merry Christmas तो आपने देखी ही होगी। ये आपको एक अच्छा वन टाइम एक्सपीरियंस दे जाती है, साथ ही साथ कुछ सवाल भी छोड़ जाती है आपके दिमाग में, जैसे कि मूवी के एंडिंग का मतलब क्या बना, रोजी को क्या सच में एल्बर्ट ने ही मारा, अगर मारा तो कैसे, उस बिल्डिंग का राज क्या था, एंड आखिरकार कैटरीना के कैरेक्टर का फ्यूचर अभी क्या है, जो सब कुछ इस मूवी के एंडिंग के साथ ही जुड़ा हुआ है। तो सब कुछ जानेंगे, लेकिन उससे पहले इसके स्टोरी का हल्के में सिनॉप्सिस दे देता हूँ ताकि आपका एक बार रिवाइज हो जाए। तो मूवी में vijay sethupathi एंड katerina kaif का कैरेक्टर ये दोनों डिफरेंट प्लेस से बिलोंग करते थे और एक रात क्रिसमस ईव के दौरान ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगे, जहां इनके बीच दोस्ती होगी, थोड़ी हंसी मजाक, थोड़ी शरारतें होंगी, जहां एक क्वालिटी टाइम साथ में स्पेंड करने के बाद जब बिछड़ने का समय आएगा तो कैटरीना का कैरेक्टर vijay sethupathi को रोक लेगा कि रात हसीन है, शाम रंगीन है, थोड़ी और देर क्यों ना रुक जाओ। लेकिन एक दूसरे के पास्ट से अनजान जब ये दोनों एक दूसरे के ज्यादा करीब आ जाते हैं तो कुछ अनइमेजिनरी चीजें होती हैं जिससे ये खूबसूरत रात उतना खूबसूरत नहीं रहता, एक नाइटमेयर बन जाता है। अब आते हैं पहले सवाल पर, क्या एल्बर्ट ने सच में रोजी को मारा? तो आंसर होना चाहिए हाँ, रोजी को एल्बर्ट ने ही मारा, एंड वो भी अपने गर्म मिजाज के लिए। एल्बर्ट का कैरेक्टर वैसे तो स्वीट था, वो इतना एडोरेबल था कि उससे कोई भी प्यार कर ले, वो काफी केयरिंग था, लेकिन साथ में उसकी एक खतरनाक साइड भी थी, शॉर्ट टेम्पर, छोटी छोटी बातों पे बहुत ज्यादा गुस्सा करना, अपना आपा खो देना, ये उसका एक बैड हैबिट था जो कि हमें एक्सप्लेन भी किया गया मूवी में। एक सीन में जहां एल्बर्ट टैक्सी पकड़ने के लिए दौड़ के टैक्सी की तरफ आता है एंड गेट को खोलने ही जाता है कि तभी अंदर से ऑलरेडी एक पैसेंजर गेट को खोल देता है एंड धक्का लगने की वजह से एल्बर्ट जमीन पे गिर जाता है। अब इसी इंसिडेंट के लिए अचानक एल्बर्ट को इतना ज्यादा गुस्सा चढ़ता है कि वो उठ के उस पैसेंजर को गले से चोक कर देता है एंड वो पैसेंजर वहां से बोल रहा है कि भाई सॉरी, मुझसे गलती हो गया, मैं नशे में हूँ, लेकिन वो बातें एल्बर्ट के दिमाग में नहीं जा रहा था तब। यहीं पर उसका एक्सप्रेशन, एटीट्यूड देखकर साफ साफ पता चल रहा था कि उस पर्टिकुलर टाइम पे वो कोई और ही बन गया था, अपने ऊपर उसका कोई कंट्रोल नहीं था, kind of a split personality disorder, जैसे कि हमने अपरिचित मूवी में देखा था। अब इसी पर्सनालिटी डिसऑर्डर के लिए रोजी को एल्बर्ट के साथ रहने में डर लगता था। वो उससे प्यार तो करती थी लेकिन उससे डरती भी थी, जिसलिए रोजी ने उस रिलेशनशिप को वहीं पे एंड करने का सोचा। लेकिन उसी दिन एल्बर्ट ने भी सोचा था कि रोजी को प्रपोज करेगा। अब ब्रेकअप के वजह से रोजी के साथ उसका ऑलरेडी झगड़ा चल रहा था एंड उसके बीच जब एल्बर्ट ने रोजी को प्रपोज किया तो उसे रिजेक्ट करके रोजी ने कुछ उल्टा पुल्टा बोल दिया। अब एल्बर्ट को इतना ज्यादा गुस्सा चढ़ गया कि रोजी को उसने वहीं पर मार दिया एंड उसको भी वैसे ही गला दबा के मारा होगा जैसे कि उस टैक्सी के पैसेंजर को पहले मारने वाला था। अब इसके बाद मारिया के सीक्रेट अपार्टमेंट को लेकर बात करते हैं, जहां पर एक्चुअल में मर्डर हुआ था, उसके प्लानिंग को समझते हैं। तो मारिया ने जेरोम को मारा था कुछ ऐसे, पहले उसके ड्रिंक में ड्रग्स मिलाया जिससे वो बेहोश हो गया एंड बाद में उसको ऐसे शूट किया जैसे लगे कि जेरोम ने सुसाइड किया हो। एंड ये मारने वाला सीन जो भी हुआ था, ये हुआ था नीचे के फ्लोर में, मान लो थर्ड फ्लोर में। यही मारिया एंड जेरोम का एक्चुअल घर था, यहीं पे वो रहती थी। लेकिन मारिया ने जब एल्बर्ट एंड रोनी को फर्स्ट टाइम अपने अपार्टमेंट में लेकर आई तो वो था फोर्थ फ्लोर, मर्डर होने के ऊपर वाला फ्लोर। ये एक एग्जैक्ट रेप्लिका था ओरिजिनल फ्लोर का। एंड हर बार जब सेकेंड टाइम उन लोगों को लेकर वापस आ रही थी तो तब जा रही थी थर्ड फ्लोर में, जिसमें जेरोम का लाश था। तो उस लाश को देखकर स्ट्रेंजर भी चौंक गए कि भाई ये तो पहले यहाँ पर नहीं था, तो हो सकता है हम लोग जब बाहर थे तभी इसने यहाँ पर सुसाइड किया हो। कहानी ऐसा बना कि जेरोम ने जब सुसाइड किया तब मारिया स्ट्रेंजर्स के साथ बाहर थी। इससे पुलिस को कोई शक भी नहीं हुआ कि ये मर्डर मारिया ने किया होगा। एकदम फुल प्रूफ प्लानिंग के साथ इसे किया गया था। अब मूवी के एंडिंग में जब mystery ऑलमोस्ट क्लियर हो गया था पुलिस वालों के लिए, पोस्टमार्टम के मुताबिक जेरोम ने सुसाइड किया, पुलिस वालों का भी ऐसा ही मानना था क्योंकि उनके पास और कोई सबूत या कुछ गवाह नहीं था जिससे वो साबित कर पाए कि ये एक मर्डर है। तो केस को क्लोज करने के लिए इन तीनों का क्लोजिंग स्टेटमेंट चाहिए था, मारिया, एल्बर्ट एंड रोनी। लेकिन स्टेटमेंट देने के टाइम रोनी ने कन्फेस किया कि उसने अपना बटुआ मारिया के घर में जानबूझकर रखा था ताकि बटुआ के बहाने वो वापस से मारिया के घर में जा पाए एंड उससे दोस्ती बढ़ा पाए। अब इस स्टेटमेंट के बाद पुलिस ने जब मारिया से पूछा तो मारिया ने डिनाई किया कि उसे कोई वॉलेट नहीं मिला। तब रोनी ने कहा कि हो सकता है कोई चोर घर में घुस आया था जिसने उस वॉलेट को चुराया एंड जेरोम ने उसे जब रोकने की कोशिश की तो उसने जेरोम को मार दिया। अब ऐसी स्टोरी सुनने के बाद पुलिस फिर से उत्तेजित हो गए एंड केस को क्लोज नहीं किया। लेकिन एंड मोमेंट पे जब मारिया की बेटी एनी को पुलिस ऑफिसर ने एक मैजिक दिखाया तो उस दौरान एनी बोल उठा। तो इसको देख के सब कोई हैरान हो गए। कुछ लोग खुश थे तो कुछ लोग परेशान भी हुए क्योंकि यही वो आखिरी कड़ी थी जिसका स्टेटमेंट पुलिस को नहीं मिला था। अब ये बच्ची है तो हो सकता है कि भाई ये सच ही बोले, झूठ ना बोले। अब यही चीज मारिया एंड एल्बर्ट के लिए थोड़ी परेशानी वाला था। एंड रोनी के चोर वाले कहानी के बाद पुलिस वाले एनी से पहले यही सवाल पूछते कि किसी स्ट्रेंजर को आते हुए देखा था तुमने जब तुम्हारी मम्मी घर पर नहीं थी। तब एनी एल्बर्ट का ही नाम लेता एंड वॉलेट भी पहले से एल्बर्ट के पास ही था। तो एल्बर्ट ने एनी को बात करते हुए देखकर संग संग इल्जाम अपने ऊपर ले लिया ताकि मारिया के ऊपर कोई शक ना करे, क्योंकि अगर मारिया को कुछ हो गया या वो जेल चली गई तो एनी को संभालने वाला कोई नहीं होगा। एंड एल्बर्ट को तो पहले से ही जेल का एक्सपीरियंस है एंड उसके लिए कोई रोने वाला भी नहीं है, तो उसने जानबूझकर ये इल्जाम अपने ऊपर ले लिया। अब पुलिस मारिया से ज्यादा एल्बर्ट से ही सवाल पूछेंगे जिसको एल्बर्ट संभाल लेगा। तो यही थी इसका एंडिंग। अब thriller mystery मूवी होने के लिए इसके अंदर suspense तो क्रिएट हुआ था, लेकिन ये andhadhun जैसे उतना डीप स्टोरी टेलिंग नहीं दे पाया। बट मूवी बहुत ही अच्छी थी, आप इसे एंजॉय कर पाओगे। मैंने तो भाई बहुत ही एंजॉय किया इसे। आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हुए जाना। एम करते हैं दस लाइक का, बस दस लाइक कर देना। बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा, बाय बाय।